इंडिया की जब भी बात करते हैं हम या इंडियन क्रिकेट की जब भी बात करते हैं तो हमारे जहनों में उनकी स्ट्रॉन्ग बैटिंग आती है। हमारे जहनों में विराट कोहली आते हैं, हमारे जहनों में सचिन आते हैं, द्रविड़ आते हैं, सौरव गंगुली, वीरेंद्र सहवाग, बड़े बड़े नाम, युवराज सिंह, एम एस धोनी, बड़े बड़े बैट्समैन हमारे जहनों में आते हैं जब भी हम इंडियन क्रिकेट की बात करते हैं। लेकिन परसेप्शन थोड़ा सा चेंज किया है भारतीय बॉलर्स ने, जो अभी भारत के जो बॉलर्स हैं, मेरे ख्याल में इस वर्ल्ड कप की अभी तक की सबसे बेहतरीन बॉलिंग लाइनअप, सबसे बेहतरीन फास्ट बॉलिंग लाइनअप मैं इसको कहूँगा कि जिस टीम में मोहम्मद शमी की जगह नहीं बन रही फास्ट बॉलिंग लाइन में, जिसने आज अपना 2023 वर्ल्ड कप का पहला मैच खेला और पांच खिलाड़ी आउट कर दिए। तीन फास्ट बॉलर्स हैं उनके, मोहम्मद सिराज हैं, मोहम्मद शमी हैं और जसप्रीत बुमराह हैं। ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहे हैं, चाहे वो 2023 हो चाहे वो 2022 हो, भारत को जो है वो मैचेस जितवा रहे हैं। 2023 वर्ल्ड कप की अगर हम बात करें, इसमें भी उनके बॉलर्स ने अभी तक फतूहात में अहम किरदार अदा किया। अब अगर आप देखें, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने एक सौ इक्यानवे रन पे पाकिस्तान को आउट कर दिया, फिर ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ ऑस्ट्रेलिया एक सौ निन्यानवे रन पे आउट हो गई, फिर न्यूजीलैंड जो कि स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइन है उनको 300 भी नहीं करने दिया उन लोगों ने, जो कि इस इस टूर्नामेंट में 300 बहुत आसानी से हो रहा है। तो एक एक ज़बरदस्त बॉलिंग लाइनअप मैं कहूँगा और यही बॉलिंग लाइनअप है जिसकी वजह से इंडिया ये टूर्नामेंट भी जीत सकता है। अगर हम 2023 के स्टैट्स की बात करते हैं, मोहम्मद शमी ने 2023 में उनको कम थोड़ा सा मौका मिला, इसी वजह से कि सिराज और बुमराह अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। शमी ने 13 मैचेस खेले, 24 विकेटें लिए 21 की औसत से। वर्ल्ड कप के मैचेस की बात करें तो वर्ल्ड कप के 12 मैचेस में इनकी 36 विकेटें हो गई हैं मोहम्मद शमी की, और इंडिया के टॉप बॉलर्स में है वर्ल्ड कप के ये। सिराज ने 2019 में 2023 में 19 मैचेस खेले, 36 विकेटें ली हैं, कमाल की एवरेज है 19। और एशिया कप का फाइनल आपको पता है उन्होंने इंडिया को जितवाया जब उन्होंने श्रीलंका के छः खिलाड़ी आउट किए। बुमराह कम मैचेस खेले, 11 मैचेस, 19 विकेटें, 19 की औसत से, ज़बरदस्त रिकॉर्ड 2023 में। और पूरा इन्होंने इंडियन क्रिकेट का जो स्ट्रक्चर है वो मतलब हम जिस नज़र से उसको देखते थे उसको चेंज कर दिया। और ये जब बॉलर्स आपके अच्छा परफॉर्म करते हैं, देखिए पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की, ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग की, न्यूजीलैंड ने पहले बैटिंग की, तो जब आप अपोजिशन को, स्ट्रॉन्ग अपोजिशन को कम रन्स पे आउट करते हो तो आपके बैट्समैनों पे भी प्रेशर जो है वो कम होता है, जिसकी वजह से परफॉर्म कर रहे हैं वो। अगर आप रोहित शर्मा की बात करें, शुभमन गिल की बात करें, विराट कोहली की बात करें, के राहुल की बात करें, तो उनको इतने बड़े स्कोर ही नहीं मिल रहे कि उनके ऊपर प्रेशर आए, वो कम टोटल चेस कर रहे हैं, जिसकी वजह से अच्छे स्कोर भी कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस से खेलते हुए भी नज़र आ रहे हैं। रोहित शर्मा हो, चाहे वो विराट कोहली हो, चाहे वो के राहुल हों, चाहे वो शुभमन गिल हो। तो ये पांच मैचेस अभी तक हो चुके हैं इंडिया के और मुझे लगता है कि यही फास्ट बॉलिंग लाइन इंडिया को जो है वो Semi Final में भी पहुंचाएगी। और अगर इंडिया ये टाइटल नहीं जीतता, क्योंकि बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है उनकी, अगर आप फास्ट बॉलिंग स्पिनर्स भी देखें आउट ज़बरदस्त हैं उनके, बैटिंग देखें ज़बरदस्त है उनकी, मिडल ऑर्डर देखें ज़बरदस्त है उनका, तो कहीं पे भी आपको वीकनेस नज़र नहीं आ रही इस टीम के अंदर। तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा फेवरेट जो इस वर्ल्ड कप में है वो इंडिया की टीम है। उसके बाद आप कह सकते हैं कि न्यूजीलैंड है या साउथ अफ्रीका है, लेकिन जो कंप्लीट एक पैकेज की सूरत में आपको नज़र आ रहा है वो इंडियन टीम है। देखते हैं कि आगे क्रंच मैचेस में इनकी क्या रिजल्ट्स होते हैं, क्रंच मैचेस में इन फास्ट बॉलर्स की, स्पिनर्स की, बैट्समैनों की क्या परफॉर्मेंस होती है जब आगे जाके Semi Final या अहम तरीन मैचेस आएंगे या फाइनल आएगा, उसमें इनकी क्या परफॉर्मेंस होती है ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन अभी तक अगर हम परफॉर्मेंस वाइज बात करें पांच मैचेस के बाद, इंडिया की टीम इस वर्ल्ड कप की सबसे स्ट्रॉन्ग टीम नज़र आ रही है अपनी फास्ट बॉलिंग की वजह से।